Welcome back to Middle Education. तुम्हारा यही मैसेज था ना कि प्लीज Middle Education कक्षा नौवीं के विज्ञान का बूस्टर डोज प्रोवाइड करा दो। Booster dose, booster dose, booster dose, आखिरकार ये है क्या बूस्टर डोज? अरे मेरे भाई, बूस्टर डोज वही जानेगा जो मुझे बहुत दिन से फॉलो कर रहा है। जो नए हैं उनको बूस्टर डोज समझ नहीं आएगा, लेकिन इतना फिक्स है अगर वो इस बूस्टर डोज को देख लेता है तो दोबारा यूट्यूब के सारे वीडियोस को भूल जाएगा और कल से उसकी यही पुकार, बूस्टर डोज लाओ अब की बार, एक ही मैसेज गूंजेगा। आपको पता है पूरा कमेंट सेक्शन भरा था इंग्लिश पेपर का देने के बाद। जैसे ही बच्चे इंग्लिश का पेपर दे के बाहर निकले, बजा एक, भाई साहब मेरा दिमाग फेल। मैंने जैसे ही ओपन किया यूट्यूब को, सबसे ज्यादा कमेंट भरा पड़ा था booster dose, booster dose, booster dose. क्या है बूस्टर डोज? तो बूस्टर डोज मैं प्रेजेंट करने वाला हूं, देख लो समझ लो क्या है बूस्टर डोज। लेकिन बूस्टर डोज को स्टार्ट करने से पहले मैं यही आग्रह करूंगा कि सबसे पहले वीडियो को लाइक कीजिए, अपने 10 दोस्तों तक शेयर कीजिए। बूस्टर डोज मध्य प्रदेश में पूरे जगह फैलना चाहिए, तो 10 दोस्तों तक शेयर कीजिए और फिर मैं आपके सामने रख रहा हूं। देखो यार, कक्षा 10वीं में किस, कितना मस्त पढ़ाता हूं, कितने मस्त बच्चे पढ़ते हैं। तुम भी पढ़ोगे, टेंशन मत लो, बस तुम फटाफट मेरे से जुड़ जाओ और बूस्टर डोज के लिए रेडी हो जाओ। तो ये रहा कक्षा नौवीं के बच्चों का बूस्टर डोज। देख भाई, बूस्टर डोज में ज्यादा क्वेश्चन नहीं है, बीस प्रश्न है, 20 प्रश्न है। लेकिन अगर तूने इस 20 क्वेश्चन को अच्छे से प्रिपेयर कर लिया तो मध्य प्रदेश के किसी भी स्कूल से हो, किसी भी जिला से हो, सब जगह का टॉपर तुम बनोगे, इस बात की गारंटी देता है आपको Middle Education. देख भाई, पहला प्रश्न कहता है कि ठोस की अवस्था, ठोस की अपेक्षा द्रवों में विसरण दर अधिक होता है क्या? विसरण मतलब होता है फैलना, मतलब ठोस की अपेक्षा द्रव अधिक फैलता है क्यों? भाई मैंने यहाँ पर पेंसिल रख दिया, यहाँ पर पानी डाल दूंगा तो पानी फैल जाएगा, पेंसिल नहीं फैल रहा, क्यों? ये प्रश्न पूछा गया है। गुप्त ऊष्मा क्या है? गुप्त ऊष्मा क्या है, ये प्रश्न पूछा गया है। गलनांक और क्वथनांक को परिभाषित कीजिए। गलनांक क्या होता है, क्वथनांक क्या होता है, अलग अलग भी पूछा जा सकता है और साथ में भी आएगा कि गलनांक व क्वथनांक को परिभाषित कीजिए। प्रश्न रहेगा 4 नंबर का। अगर 2 नंबर का रहेगा तो गलनांक अलग पूछेगा, क्वथनांक अलग पूछेगा। इस चीज को कंठस्थ दिमाग में बैठा लो, इसलिए दोनों परिभाषा अच्छे से याद कर लो। नेक्स्ट कहता है कि गर्मी में जब घड़े में पानी रहता है तो इसका जल मतलब पानी ठंडा रहता है, क्यों? गर्मी में कभी घड़े का पानी पियो ना, गांव के होगे तो घड़े का पानी पियोगे, शहर के लोग तो भाई फ्रिज का पानी पीते हैं। फ्रिज का मत पिया करो यार अगर तुम किसी शहर से हो तो। अच्छा तुम कहाँ से हो मुझे बताओगे नहीं क्या?
कमेंट सेक्शन में लिखो सारे बच्चे कहाँ से हैं, कहाँ से वीडियोस देख रहे हैं। अपने जिले का नाम पहले लिखना, फिर गांव का नाम लिखना, ताकि मुझे तुम्हारा जिला पता चलेगा, तुम्हारा गांव भी पता चल जाएगा। नेक्स्ट कहता है कि पेट्रोल या इत्र डालने पर हाथ या हथेली ठंडी पड़ जाती है क्यों? अरे हाथ में जब पेट्रोल गिराते हो तो तुम्हारी हाथ ठंडी हो जाती है क्यों, ऐसा क्या रीजन है, ये चीज तुम्हें यहाँ पे लिखना है। नेक्स्ट नेक्स्ट कहता है कि गर्मी में सूती कपड़े क्यों पहनने चाहिए? गर्मी में सूती कपड़े क्यों पहनना चाहिए? आपको नायलॉन का या टेरीकॉट कपड़े नहीं पहनना चाहिए, बल्कि सूती पहनना चाहिए, क्यों, ये आपके एग्जाम में देखने को मिलेगा। नेक्स्ट कहता है कि ठोस, द्रव और गैस में अंतर, ये तीनों में अंतर अच्छे से कर लेना, आएगा तो तीनों साथ में आएगा, ज्यादा नहीं, मात्र तुम चार अंतर पढ़ लो बस। ठोस क्या है, द्रव क्या है, गैस क्या है, इसमें आपको चार अंतर प्रिपेयर करना है। नेक्स्ट, बर्फ का टुकड़ा, बर्फ का टुकड़ा पानी में डालने पर क्यों नहीं तैरता है? आखिरकार ऐसा क्या होता है जादू बर्फ के टुकड़े के पास कि वो पानी पर नहीं तैरता है, ए सॉरी पानी पर तैरता रहता है, डूबता नहीं है। ठीक, धातु और अधातु में अंतर, ठीक है, धातु व अधातु में अंतर, यहां पर व लिख देता हूं। तत्व व यौगिक में अंतर और मिश्रण और यौगिक में अंतर, बस ये तीन अंतर कंठस्थ दिमाग में बैठा लेना। ठीक, नेक्स्ट कहता है मिश्र धातु किसे कहते हैं या उपधातु किसे कहते हैं, दोनों दो आ सकता है, फिर दोनों में से कोई एक आएगा। वैसे मैं उम्मीद करता हूं कि दोनों अथवा में आएगा, पहले ऊपर मिश्र धातु और अथवा में उपधातु, लेकिन हर जिले का अलग अलग पेपर है, इसलिए आपको दोनों को अच्छे से प्रिपेयर करना है। आगे बढ़ते हैं, भौतिक व रासायनिक परिवर्तन के उदाहरण दीजिए। केवल एग्जाम्पल देखना है कि कौन सा भौतिक परिवर्तन है, कौन सा रासायनिक परिवर्तन है, बस, बाकी कुछ नहीं। तो तुम एग्जाम्पल देख लो अपने हिसाब से, दस पंद्रह एग्जाम्पल देख लो, दस पंद्रह भी बहुत ज्यादा मैं कह दिया, छह सात देख लो टोटल, तीन इसके तीन इसके, तुम्हारा काम हो जाएगा। नेक्स्ट कहता है कि कोलाइडी विलयन के गुण बताओ, मात्र चार गुण पढ़ने हैं। कितने? चार। कोलाइडी विलयन के चार गुण पढ़ लो, काम खत्म। आगे बढ़ते हैं कि समांगी व विषमांगी मिश्रण में अंतर कितने? चार, मात्र चार। चार नंबर ज्यादा इसकी औकात नहीं कि प्रश्न पूछ ले भाई, ना तो आएगा, बस चार नंबर का ये चीज कर लो, ठीक है, अच्छे से कर लेना, अच्छे से कर लेना। नेक्स्ट, टिंडल प्रभाव क्या है भाई? टिंडल प्रभाव क्या है? जब किसी प्रकाश की किरणें किसी छिद्रित से घर के अंदर प्रवेश करती है तो वो छिद्रित प्रकाश के चारों तरफ जो कणों का घूमना होता है वही टिंडल प्रभाव कहलाता है। खत्म, बहुत सरल था। नेक्स्ट कहते हैं कि माइटोकॉन्ड्रिया का कोशिका का बिजली घर क्यों कहा जाता है? सभी जिले में सभी स्कूल का पसंदीदा क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आएगा, कुछ आए या ना आए लेकिन ये आएगा, क्योंकि तेरे को पता है एमपी बोर्ड हर साल पूछता है यार, चाहे त्रैमासिक हो, अर्धवार्षिक हो, वार्षिक हो, फिर त्रैमासिक हो, अर्धवार्षिक हो, वार्षिक हो, मैं थक गया हूं। मैं चार साल का पेपर उठा के जब आपका ये बना रहा था प्रैक्टिस सेट, तो पता है हर जगह माइटोकॉन्ड्रिया, हर जगह माइटोकॉन्ड्रिया। मैं बोला बाहर है माइटोकॉन्ड्रिया, तुम्हारे चरण स्पर्श, हर जगह माइटोकॉन्ड्रिया इसलिए आ रहा है। समसूत्री और अर्धसूत्री विभाजन में अंतर बताइए। समसूत्री विभाजन क्या होता है, अर्धसूत्री, इसे अच्छे से प्रिपेयर कर लेना। नेक्स्ट, अचार में नमक व तेल रखने पर खराब नहीं होता क्यों? ऐसा क्या रीजन है कि अचार, अचार कुछ लोग इसे रक्का भी बोलते हैं, उसमें नमक और तेल डालो तो कभी खराब नहीं होता, लंबे समय तक चलता है, ऐसा क्यों? कोशिका के तीन कार्य बताइए। आगे देखता है लाइसोसोम को आत्महत्या या फिर लाइसोसोम को आत्मघातीय थैली क्यों कहा जाता है? ध्यान से देख लो, आत्महत्या या आत्मघातीय थैली क्यों कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पादप कोशिका व जंतु कोशिका में अंतर या फिर, या फिर पादप कोशिका का चित्र बनाओ या जंतु कोशिका का चित्र बनाओ। यहां पर देख लो मैंने चित्र भी लिख दिया, ठीक है। तो अंतर या चित्र, अंतिम वाला प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक कोशिका में अंतर। इस प्रकार से यहां इतने क्वेश्चंस कंप्लीट। यहां पर सात से आठ प्रश्न और बचे, उसको देख लो, फिर वीडियो करते हैं खत्म। रेखित और अरेखित पेशी में अंतर, ठीक है, देख लेना। वैसे बहुत कम जगह के देखने को मिलेगा, बहुत कम जगह देखने को मिलेगा, लेकिन देख लेना कुछ जगह आ सकता है। न्यूरॉन का चित्र, जाइलम और फ्लोएम में अंतर 200% श्योर है, कोई भी जिला हो, कोई भी जिला। ठीक वैसे जैसे माइटोकॉन्ड्रिया का बिजली गृह क्यों कहते हैं, वैसे जाइलम और फ्लोएम है। रक्त के कार्य, त्वरण किसे कहते हैं? रक्त का कार्य बहुत ज्यादा तगड़ा इंपॉर्टेंट है, त्वरण कभी कहीं कहीं देखने को मिलेगा, लेकिन रक्त, जाइलम, फ्लोएम, माइटोकॉन्ड्रिया ये सब आ रहे हैं, ठीक है। समान व असमान गति, ये ज्यादा कोई खास नहीं समान व असमान गति। नेक्स्ट कहता है कि चाल व वेग में अंतर बताइए, चाल व वेग में अंतर, ठीक है, चाल और वेग में अंतर 101% मार्किंग होगी, अच्छे से प्रिपेयर कर लेना। दूरी और विस्थापन में अंतर, इसे भी अच्छे से तैयार करना है, ठीक है, समझ गए। अच्छा सुनो, मैंने तुमको एक चीज बताना भूल गया, अगर इसके पीडीएफ को डाउनलोड नहीं किए हो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के पीडीएफ को डाउनलोड कर लो। बस दो तीन प्रश्न और बचे उसको देख लो, पीडीएफ को डाउनलोड कर लो। अगर इसका full solution चाहिए तो कमेंट सेक्शन में सबसे ज्यादा कमेंट होना चाहिए और पूरा लिखना कक्षा नौवीं बूस्टर डोज का उत्तर लाओ, क्योंकि दसवीं वालों का बूस्टर डोज है ना, तो तुम पूरा लिखना कि नौवीं बूस्टर डोज का उत्तर लाओ, बूस्टर डोज का उत्तर लाओ, ये बस मत लिखना, ठीक, पूरा लिखना ताकि हमें पता लगे कि नौवीं बच्चे डिमांड कर रहे हैं और सबसे ज्यादा कमेंट रहेगा तो इस पर वीडियोस आएगा, नहीं रहेगा हल्का फुल्का रहेगा दो चार लोगों को तो नहीं आएगा, इस चीज को ध्यान रखना। इसीलिए अगर तुमको चाहिए तो अपने दोस्तों से भी कमेंट करवा देना। नेक्स्ट, संतुलित और असंतुलित बल, ठीक है, बस के अचानक चलने पर यात्री पीछे की ओर क्यों झुक जाता है, ठीक है, एंड क्रिकेट खिलाड़ी जब गेंद को कैच करता है तो हाथ पीछे की ओर क्यों खींचता है, तुम भी जब कैच लिए होगे ऐसे मैच खेलते हैं तो हाथ ऐसे पीछे की ओर खींचते हैं, ऐसा क्यों, ठीक है। न्यूटन का सेकंड लॉ का गणितीय व्यंजक बताना है, ठीक है, पूरा सॉल्व करना है। गुरुत्वाकर्षण का सर्वात्रिक नियम किसे कहते हैं, आर्किमिडीज का सिद्धांत, बस इतना तुम प्रिपेयर कर लेना, ठीक है। इस प्रकार से पूरा का पूरा तुम्हारा बूस्टर डोज होता है कंप्लीट। अरे रुको रुको रुको, एक क्वेश्चन और रह गया, उत्प्लावन बल किसे कहते हैं और पानी पे रखने पर कोई वस्तु तैरती है क्यों, पानी पे जब कोई चीज रख देते हैं तो तैरते रहती है क्यों, और ग्रहों की गति के लिए केपलर का नियम, और कील को पानी में रखने पर डूब जाता है किंतु जहाज नहीं डूबता है क्यों। लो अब that's it, पूरा का पूरा खत्म। इस प्रकार से तुम्हारा था कक्षा नौवीं विज्ञान का बूस्टर डोज, इसका भयंकर डिमांड था पूरे यूट्यूब में, तुम तहलका मचा के रखे थे। Booster dose, booster dose, booster dose and finally आ चुका है। अब इसको खूब प्यार दीजिए, खूब सपोर्ट कीजिए। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जाइए जाकर के अपने पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिए। चलिए मैं वीडियो करता हूं एग्जाम के लिए ऑल द बेस्ट। खुश रहिए, पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। full solution चाहिए तो कमेंट सेक्शन में लिख देना, full solution अपलोड हो जाएगा। एंड करता हूं वीडियो को, एग्जाम के लिए all the best, bye bye.